Hello everyone, welcome to AptitudeJab. इस वीडियो में हम कुछ छोटे छोटे topics कवर करेंगे, जैसे Venn diagram, Mathematical Operator, ठीक है, और उसके अलावा Order Ranking, Word Formation. ये छोटे छोटे topics हैं जिनसे सवाल पूछे जाते हैं और इसमें देखेंगे किस तरह के सवाल आते हैं और कैसे इन्हें किया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Venn diagram से। Venn diagram मैथमेटिक्स में भी होता है और रीजनिंग में भी होता है। इसमें क्या रहता है कि आपको एक डायग्राम दिया होगा, आपको कुछ चीज़ों के बीच में रिलेशन बताना होगा। जैसे एग्जाम्पल है, इसमें पूछा है केमिस्ट्री, फिजिक्स और साइंस को आप किस तरह से Venn diagram में दिखा सकते हैं। ठीक है, अब जैसे हमें पता है कि केमिस्ट्री, रसायन विज्ञान, फिजिक्स, भौतिकी और ये दोनों विज्ञान की शाखाएं हैं। ठीक है, केमिस्ट्री भी is a type of science, physics is also a type of science. तो हम क्या कह सकते हैं कि साइंस, ये साइंस है, ठीक है, केमिस्ट्री उसके अंदर एक पार्ट है, एक पार्ट फिजिक्स है। तो केमिस्ट्री, फिजिक्स, साइंस, इस तरह से हम इसे दिखा सकते हैं। काफी सिंपल होता है, आपको बस वर्ड्स के मीनिंग पता होने चाहिए और आपको विजुअलाइज करना है कि कैसे आप दिखा सकते हो। ठीक है, अगला देखते हैं इंडिया, उत्तराखंड, वर्ल्ड। ठीक है, अब इसमें क्या है कि उत्तराखंड क्या है, उत्तराखंड भारत का एक राज्य और भारत विश्व की है, विश्व का एक देश है। ठीक है, तो उत्तराखंड भारत के अंदर आता है, ठीक है, भारत विश्व के अंदर आता है, तो ये हमारा रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा। काफी आसान सा टॉपिक है, बस आपको समझना चाहिए, उन चीजों के मतलब पता होने चाहिए और आप उस तरह से कर सकते हैं। अब जैसे ये है कि लिटरेट लॉयर फीमेल, साक्षर वकील और महिला। अब एक चीज ध्यान देने वाली है कि यहाँ पर देखिए, कुछ लोग ये वाला भी सेलेक्ट कर सकते हैं, कुछ लोग कहेंगे अच्छा कुछ साक्षर, कुछ महिलाएं, कुछ लॉयर, इस तरह से, ठीक है। लेकिन इस तरह से ध्यान दीजिए कि जितने भी लॉयर्स होते हैं, ठीक है, जो भी लॉयर्स होते हैं वो पढ़े लिखे होते हैं, ठीक है, ऐसा तो नहीं है लॉयर बनने के लिए आपको पढ़ना पड़ता है, ठीक है। तो लॉयर हमेशा साक्षर होगा, ठीक है, तो जो लॉयर होगा वो लिटरेट होगा, ठीक है। अब जो फीमेल्स आती है, महिलाएं आती है, अब महिलाओं में कैसे हो सकती हैं? महिलाओं में वकील भी हो सकती हैं, ठीक है, महिलाएं साक्षर भी हो सकती हैं, महिलाएं निरक्षर भी हो सकती हैं। Females can be lawyers, literate, illiterate also, right. So females को हम ऐसे दिखा सकते हैं, ठीक है। तो कुछ फीमेल्स लॉयर हो सकती हैं, कुछ फीमेल्स लिटरेट हैं पर लॉयर नहीं है, कुछ फीमेल्स इलिटरेट है। तो ये हम इस तरह से दिखा सकते हैं। तो ये लॉयर हो गया, ये लिटरेट हो गया और ये फीमेल हो गया। कुछ फीमेल्स, ये फीमेल्स हैं लॉयर्स हैं, ये फीमेल्स हैं लॉयर्स नहीं है पर लिटरेट है, ये फीमेल्स लिटरेट नहीं है। तो इस तरह से हम इन तीनों को आपस में दिखा सकते हैं।
अब ये एक दूसरे तरह का Venn डायग्राम आता है, इसमें आपको नंबर दिए होते हैं और आपको पता लगाना होता है कि कौन से एरिया की बात कर रहा है, ठीक है। तो इस नंबर्स का मतलब क्या है, जैसे पहले पढ़ लेते हैं। ट्रायंगल का मतलब है क्रिकेटर, तो ट्रायंगल है क्रिकेटर, सर्कल है फुटबॉलर और रेक्टेंगल है एथलीट, ठीक है। तो इन नंबर्स का मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ पे नौ लिखा है, नौ का मतलब है ये नौ लोग एथलीट है पर ये फुटबॉलर और क्रिकेटर नहीं है क्योंकि ये इन दोनों के अंदर नहीं आ रहा है। अब ये छह लोग हैं, छह लोग ये फुटबॉलर भी हैं क्योंकि सर्कल के अंदर आ रहा है और एथलीट भी हैं। ये सत्रह लोग हैं, ये सत्रह लोग तीनों हैं, देखिए सर्कल के अंदर भी आ रहा है, रेक्टेंगल के अंदर भी आ रहा है, ट्रायंगल के अंदर भी आ रहा है, ठीक है। ये पांच लोग हैं, ये एथलीट हैं और क्रिकेटर हैं। ये चार लोग हैं, ये सिर्फ क्रिकेटर हैं, ये फुटबॉलर नहीं है और एथलीट नहीं है, ठीक है। तो इसमें हमसे पूछा क्या है, कितने फुटबॉलर क्रिकेटर हैं लेकिन एथलीट नहीं है, ठीक है। How many footballers are cricketers but not athletes. Footballer क्या है, सर्कल में आ रहे हैं, ठीक है। क्रिकेटर किस में आ रहे हैं, ट्रायंगल में आ रहे हैं। तो सर्कल और ट्रायंगल में आना चाहिए, लेकिन एथलीट क्या है, रेक्टेंगल में, तो रेक्टेंगल के बाहर आना चाहिए, रेक्टेंगल हटा दो। अब सर्कल और ट्रायंगल में कितने आ रहे हैं, देखो दो यहाँ पे आ रहे हैं सर्कल और ट्रायंगल में, और सात यहाँ पे आ रहे हैं। ये सर्कल में और ट्रायंगल दोनों में है, तो मतलब ये फुटबॉलर भी हैं और क्रिकेटर भी हैं लेकिन एथलीट नहीं है। तो हमारा आंसर हो जाएगा नाइन। ऐसी एक और एग्जाम्पल लेते हैं, इसमें क्या है, ट्रायंगल कुक है, ठीक है, ट्रायंगल यहाँ पे कुक है, सर्कल टीचर्स हैं और रेक्टेंगल ड्राइवर है। तो ट्रायंगल कुक हो गया, सर्कल टीचर हो गया और ये ड्राइवर हो गया। अब ये कह रहा है कि how many drivers are cook but not teachers, कितने ऐसे ड्राइवर हैं जो कुक है पर टीचर नहीं है। तो ड्राइवर मतलब ड्राइवर ये रेक्टेंगल में है, तो रेक्टेंगल में भी आना चाहिए और ट्रायंगल में भी आना चाहिए, पर सर्कल में नहीं आना चाहिए। अब देखिए जो भी हिस्सा ये रेक्टेंगल के अंदर आ रहा है ये सर्कल के अंदर अपने आप ही है, ठीक है। तो हमारे पास कोई भी ऐसा ड्राइवर नहीं हो सकता जो कुक हो लेकिन टीचर ना हो, क्योंकि ये सर्कल टीचर को रिप्रेजेंट कर रहा है और जो जितने भी ये ड्राइवर वाला पोर्शन है ये सर्कल के अंदर आ रहा है, ठीक है। और ये जो आ रहा है ये बाहर आ रहा है पर इसमें ट्रायंगल नहीं आ रहा है। हमारा आंसर हो जाएगा नन, इन कोई भी ऐसे हमारे पास लोग नहीं है। तो इस तरह से हम अलग अलग रिप्रेजेंटेशन निकाल सकते हैं। जैसे आपसे अगर पूछ लिया कितने लोग हैं जो सिर्फ टीचर है, तो आप कहोगे पांच प्लस सात प्लस तीन प्लस एक, ठीक है। या आपसे पूछ लिया कितने लोग हैं जो तीनों प्रोफेशन में है, तो आप कहोगे पंद्रह, क्योंकि ये तीनों के बीच में आ रहा है, ठीक है। तो जो हिस्सा पूछा है वो आप उस हिस्से को देख के आप बता सकते हो कितनी संख्या है।
तो Venn डायग्राम था। अब Order Ranking देखते हैं। Order Ranking में क्या होता है? Order Ranking में दरअसल आपको क्या दिया होगा कि कुछ लोग हैं क्लास में, कुछ छात्र हैं, उनकी रैंक बताई होगी आपको ऊपर से और नीचे से, ठीक है, आगे से इतना स्थान है, पीछे से इतना स्थान है, क्लास में कितने बच्चे हैं, या इस तरह के सवाल होते हैं, ठीक है। बस इसमें एक चीज ध्यान रखनी है कि जितने लोग होते हैं, नंबर ऑफ पर्सन्स, ये forward rank plus backward rank minus one. एक एग्जाम्पल लेते हैं। अगर मान लीजिए कोई छात्र है, ठीक है, उसकी आगे से रैंक नौ है और पीछे से रैंक पच्चीस है, तो अगर मैं पूछूं कि कितने लोग हैं क्लास में, तो आप कहेंगे नौ प्लस पच्चीस माइनस एक, यानी कि तैंतीस लोग, ठीक है। तो आप लिख सकते हो n is equal to forward plus backward minus one, या फिर आप कह सकते हो forward plus backward is equal to n plus one, ठीक है। फॉरवर्ड और बैकवर्ड की जगह टॉप रैंक बॉटम रैंक भी बोल सकते हो, ठीक है, या फिर position from left position from right. अगर मान लीजिए सवाल दिया है कि मान लो जो कोई आदमी है मनीष, मनीष क्या है, ये पंद्रहवें पोजीशन में बैठा है, लेफ्ट से पंद्रहवें पोजीशन में बैठा है और राइट साइड से ये बैठा है आठवें पोजीशन पे, ठीक है। तो आपसे अगर पूछा जाए कि कितने लोग हैं, तो आप क्या हो गए, पंद्रह प्लस आठ माइनस एक, यानी कि बाईस लोग हैं। और अगर आपको लेफ्ट या राइट की पोजीशन निकालनी है, अगर मान लीजिए आपको दिया कि मनीष पंद्रहवें स्थान पे बैठा है और बाईस लोग बैठे हैं, तो आप क्या करोगे, आप कहोगे n n is equal to F plus B plus one, ठीक है, तो या फिर left plus right plus one, तो ये लेफ्ट से दिया है आपको राइट माइनस वन ये हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा राइट से आठवीं पोजीशन। तो ये फॉर्मूला आपको समझना है। कभी कभी ये लेफ्ट राइट में दिया होगा या ऊपर से नीचे दिया होगा, बात एक ही है। तो इसके कुछ सवाल देखते हैं। In a class boys stand in a single line, one of the boys is seventeenth in order from both the ends, how many boys are there in the class. एक छात्र में एक लड़का है वो सत्रहवें स्थान पे खड़ा है दोनों तरफ से, तो इसकी फॉरवर्ड से भी रैंक सत्रह है, बैकवर्ड से भी सत्रह है, माइनस एक कर दोगे तो तैंतीस लोग हो जाएंगे क्लास में, ठीक है। Saurabh is 12 ranks ahead of Ravi in a class of 49 students. If Ravi's rank is 17th from last, what is Saurabh's rank from the top? ठीक है? अब दो लोग हैं, सौरभ और रवि, ठीक है। इसमें क्या दिया है कि उनचास स्टूडेंट है, रवि की रैंक, अब इनकी रैंक आगे से और पीछे से किस एक ही आ, आ, रवि की रैंक पीछे से दी है, ठीक है, हमें ऊपर से सौरभ की रैंक निकालनी है, ठीक है, नीचे से हमें रवि की रैंक दी है। तो ये टॉप और बॉटम, ठीक है। अब हमें क्या दिया है, Ravi's rank is seventeen from last, तो रवि की रैंक लास्ट से क्या है, सेवनटीन है। तो रवि की टॉप से कितनी रैंक होगी? अभी हमने बात की थी n is equal to top plus bottom minus one, यानी कि आप कह सकते हो top plus bottom is equal to n plus one, ठीक है। कितने स्टूडेंट्स है, फोर्टी नाइन स्टूडेंट्स है। तो ये जो टॉप से रैंक है प्लस ये ये पचास आना चाहिए, तो इसकी टॉप से रैंक हो जाएगी तैतीस, टॉप से रैंक तैतीस हो गई। अब क्या पूछा है, सौरभ की रैंक पूछे टॉप से, और ये क्या है, बारह रैंक आगे है, तो तैतीस से बारह रैंक घटा दो, आगे मतलब रैंक कम, मतलब वैल्यू कम होगी रैंक की, ठीक है। तो थर्टी थ्री माइनस ट्वेल्व कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन, तो इसकी रैंक हो जाएगी twenty one. In a class of 45 students, the number of girls is two-thirds of the number of boys. Virat, a boy, is 15 from the top and 6 girls are ahead of Virat. What is the rank of Virat from the bottom among the boys? ठीक है, तो एक लड़का है विराट, वो पंद्रहवें स्थान पर है और उससे छह लड़कियों से आगे हैं। तो उसका आपको निकालना है कि लड़कों लड़कों से अगर उसकी Ranking की जाए तो वो नीचे से कौन से स्थान पे होगा। तो पहले हमें नंबर ऑफ बॉयज और गर्ल्स निकालने पड़ेंगे, ठीक है। तो इसमें कहा है कि लड़कियों की संख्या दो तिहाई किन की है, लड़कों की संख्या के मुकाबले दो तिहाई है, टोटल की दो तिहाई नहीं है, ठीक है। तो सपोज बॉयज हैं थ्री एक्स, तो गर्ल्स हो जाएंगी टू एक्स, ठीक है, दो तिहाई हो गई इसकी, तो टोटल कितना हो गया फाइव एक्स, ये है आपका पैंतालीस, तो एक्स हो जाएगा आपका नौ, ठीक है। अब क्या हो गया, कितने बॉयज हो गए, बॉयज आ गए आपके सत्ताईस और गर्ल्स आ गई अट्ठारह। अब विराट की रैंक पंद्रह है, ठीक है, की रैंक पंद्रह है और छह लड़कियां इससे आगे हैं, तो बॉयज में इसकी रैंक कितनी हो जाएगी, बॉयज में इसकी रैंक हो जाएगी पंद्रह माइनस छह नौ, क्योंकि छह लड़, छह तो लड़कियां हैं ना, तो आठ लड़की लड़के आगे होंगे और ये नौवें स्थान पे होगा। अब इसकी रैंक ऊपर से नौ है, नीचे से कितनी हो जाएगी, तो हमने बात क्या की थी, n is equal to top plus bottom minus one, ठीक है। N कितना है हमारा, कितने बॉयज हैं, सत्ताईस बॉयज हैं, तो सत्ताईस हो जाएगा नौ प्लस बी माइनस वन, तो बी आ जाएगा आपका उन्नीस, तो यानी कि इसकी रैंक हो जाएगी नीचे से उन्नीसवें स्थान पे होगी इसकी rank. If Nikhil is 21st from the left end in a row and Rahman is 24th from the right, how many boys are there in the row? Nikhil 21वें स्थान पे, रहमान 24वें स्थान पे। अब यहाँ पे लोग क्या करेंगे, वो कर देंगे 21 प्लस 24 माइनस वन यानी कि 44, ठीक है, जिसको पता होगा कि कहाँ पे माइनस करना है, ठीक है, वो कर देंगे। कुछ कह देंगे 21 और 24 दिया है, ऐड करके 45 आ जाएगा, जिसको ये भी नहीं पता, ठीक है। कुछ ऐसा कर सकते हैं, वो कहेंगे अच्छा प्लस होता था या माइनस होता था हमें याद नहीं है, आंसर 46 कर देंगे, ठीक है। कुछ भी करो आपका आंसर गलत है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको निखिल और रहमान की Ranking दी है, ठीक है, पर इनके बीच में कितने लोग हैं ये तो दिया ही नहीं है।
सेम पर्सन होता, अगर सेम पर्सन होता, जैसे निखिल के बारे में लिखा होता ट्वेंटी फ़र्स्ट फ्रॉम लेफ़्ट है ट्वेंटी फोर्थ फ्रॉम राइट है तो आप कह देते ये हो जाएगी। यहाँ पे दो अलग अलग पर्सन है, इनके बीच में दिया ही नहीं है कि कितने लोग हैं बीच में, ठीक है तो हम इसका आंसर नहीं निकाल सकते। तो ये भी पता होना चाहिए कि आपको इन्फॉर्मेशन दी है कि नहीं दी है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। तो इसमें कह रहा है कि 35 लोगों के स्टूडेंट्स में Ankit is seventh from bottom and Suraj is ninth from top. Trilok is exactly place between the two, what is Trilok's position from top. ठीक है, तो हम यहाँ पे टॉप और बॉटम की रैंक निकालेंगे। तो अंकित, त्रिलोक और सूरज, ठीक है, तो ये कह रहा है अंकित की रैंक सात है बॉटम में से, ठीक है, सूरज की रैंक टॉप में से नौ है, ठीक है, तो सूरज आगे है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है हम किधर लिख रहे हैं, और त्रिलोक इन दोनों के बीचों बीच है। और कितने लोग हैं, थर्टी फाइव स्टूडेंट्स। हमें क्या निकालना है, त्रिलोक की रैंक निकालनी है टॉप से, त्रिलोक की टॉप से निकालनी है, इसके लिए हमें अंकित की रैंक टॉप से पता होनी चाहिए। अब टॉप से कैसे निकालेंगे, अभी हमने बात की थी number of people is equal to top plus bottom minus one, ठीक है, तो हम यहाँ पे हमें क्या हो जाएगा, एन कितना हो जाएगा, top plus bottom is N plus one, ठीक है, ये चीज हमें याद रखनी है। तो टोटल यहाँ पे थर्टी फाइव स्टूडेंट्स है, तो ये छत्तीस हो जाएगा टॉप प्लस बॉटम, इसकी बॉटम से सात है तो टॉप से कितनी हो जाएगी उनतीस, उनतीस प्लस सात छत्तीस हो गया। ये उनतीसवीं रैंक पे, ये नौवीं रैंक पे, ये क्या है कि इनके ठीक बीच में, नौ और उनतीस के बीच में ठीक बीच में क्या हो जाएगा, बीस का डिफरेंस है तो आधा कर दो दस, तो इसमें दस जोड़ोगे तो उन्नीस आ जाएगा, तो इसकी रैंक हो जाएगी उन्नीस। तो ये हमने Order एंड Ranking का भी कॉन्सेप्ट देखा, ठीक है, उसमें किस तरह से सवाल आते हैं और कैसे कर सकते हैं। अब हम देखते हैं मैथमेटिकल एंड Logical Operators, ठीक है। अब मैथमेटिकल Logical Operators में क्या होता है, इस तरह से आपको स्टेटमेंट और कंक्लूजन दिए होंगे, ठीक है। तो पहले एक कुछ एक चीज समझते हैं किस किस तरह के आपके ये होते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे ऑपरेटर होते हैं, ये आपके पांच तरह से ऑपरेटर होंगे, ग्रेटर, स्मॉलर, ठीक है, equal to, greater equal to और लेस देन इक्वल टू, ठीक है। अब इसमें पहले पहली कंडीशन क्या देखनी है, अगर ऑपोजिट साइन होता है तो नो रिलेशन हो गया। ऑपोजिट साइन का मतलब है कि अगर एक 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 ऐसे दिया है, एक ऐसे दिया है ऑपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है, अगर एक ऐसे दिया है, एक ऐसे दिया है तो ऑपोजिट डायरेक्शन में हो गए, तो इनके बीच में नो रिलेशन होता है, ठीक है। और अगर सेम साइन होता है, रिलेशन कब बनेगा, जब सेम साइन होगा, सेम साइन होता है तो सबसे पहले हम देखते हैं अगर ये दिया है, ठीक है, मान लीजिए एक एग्जांपल लेते हैं, ए बी ऐसे दिया है, ठीक है। तो सबसे बड़ा होता है, सबसे बड़े ये दो साइन होते हैं, ठीक है। ये फर्स्ट नंबर पे आते हैं, ये सेकंड नंबर पे आते हैं, ठीक है, और ये बाद में इक्वल, अगर कुछ नहीं है तो इक्वल हो जाएगा। तो सबसे बड़ा ये है। अब ये सबसे टॉप Order का साइन है, अगर ये प्रेजेंट है तो मतलब ए ग्रेटर देन ई हो जाएगा, ठीक है। एक एग्जांपल और लेते हैं, मान लीजिए ये दिया है, अब सबसे बड़े ये दोनों होते हैं, ठीक है, ये तो प्रेजेंट है नहीं, तो इसके बाद इसका नंबर आता है। अब यहाँ पे हमें ये वाला साइन दिया है तो ये हो जाएगा P less than equal to T, ठीक है। तो अगर सेम अपोजिट साइन होगा तो सबसे आसान होता है नो रिलेशन, सेम साइन होगा तो ऐसे देखते हैं, ठीक है। अगर ये है तो ये आंसर हो जाएगा, अगर ये नहीं है इन दोनों में से तो ये आंसर हो जाएगा, नहीं है तो ऑब्वियसली इक्वल होगा, ठीक है। फिर क्या कहते हैं, तीसरी चीज आती है रिवर्सल वाली। रिवर्सल बहुत सिंपल सी बात है। रिवर्सल का मतलब है जैसे मान लो P ग्रेटर देन Q दिया है, तो अगर हमें इसे उल्टा लिखना है तो Q बस ये साइन का फेस चेंज कर दें, इधर को एरो है इसे इधर कर दो, ठीक है। अगर मान लो ऐसे दिया है T greater than equal to U, तो इसका उल्टा हो जाएगा T less than equal to U, X less than equal to Y जाएगा Y, मतलब अगर आप इन दोनों को एक्सचेंज करते हो, यहाँ पे अगर आप लेटर्स को आगे पीछे करते हो तो इस तरह से इन्हें रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, जैसे हमें इनका रिलेशन निकालना है एम और पी का, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एम और पी के बीच में कोई संबंध दिख रहा है, ऐसे नहीं दिख रहा है, ठीक है। आप कहोगे कि एम तो इसके साथ है और पी यहाँ पे है। अब क्या कर दोगे, यहाँ से अगर एम ग्रेटर देन टी, ये देखो एम और टी के बीच में कनेक्शन है, ठीक है, और यहाँ पे टी इससे जुड़ा हुआ है, टी इक्वल टू ए और P less than equal to A, ऐसा रिलेशन बन रहा है, ठीक है। अब हमने क्या देखा कि इसमें सबसे बड़ा साइन कौन सा आ रहा है, ये वाला साइन आ रहा है, ठीक है, तो ये हो जाएगा P लेस देन एम, ठीक है, ये आ गया। अब हमें क्या दिया है, हमें एम पहले दिया है, एम पहले दिया है तो मतलब ये हो जाएगा एम ग्रेटर देन पी, तो मतलब ये तो ट्रू है, ठीक है। पहला कंक्लूजन हमारा ट्रू है। दूसरा कंक्लूजन है G greater than equal to N। अब G और N के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, ऐसे दिया है G ग्रेटर देन R और इक्वल टू N दिया है, R इक्वल टू N दिया है, तो यानी कि ये वाला साइन प्रेजेंट है तो G ग्रेटर देन N हो जाएगा, और यहाँ क्या दिया, ये दिया है, तो यानी कि ये गलत हो जाएगा, तो सिर्फ फर्स्ट वाला ट्रू होगा, ठीक है। एक आध और एग्जाम्पल देखते हैं इसके। अब यहाँ पे G और T का रिलेशन देखना है, ठीक है, G और T के बीच में कोई रिलेशन ही नहीं है। अब G का रिलेशन किससे, A से है, ठीक है। ए का रिलेशन टी से है, हाँ है, ए आर और टी, ऐसे है रिलेशन। ठीक है, जी हमने इधर लिख दिया, ए के इधर था तो हमने ये रिलेशन बना दिया। अब इसमें क्या आ रहा है, ऑपोजिट साइन आ रहे हैं। देखो ये इधर की साइड का साइन है, इधर की साइड का साइन है, तो इसका मतलब नो रिलेशन हो जाएगा, तो हम ये कंक्लूड नहीं कर सकते। दूसरा है N greater than D, N और डी के बीच में कहाँ से रिलेशन निकालेंगे हम, एन और टी के बीच में दिया है, ठीक है, और टी एन और टी के बीच में दिया है, टी और ए के बीच में दिया है, ए फिर डब्ल्यू और फिर डी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, एन ग्रेटर देन टी आ गया, ठीक है, फिर हमने टी, ये एन ग्रेटर देन टी था, T greater than equal to R आ गया, इज लेस देन ए, तो यहाँ पे ऑपोजिट साइंस आ गए, ठीक है। यहाँ पे हमारा ए के बीच तक ही रिलेशन नहीं आया, फिर ए को आप डब्ल्यू से कनेक्ट करोगे, फिर डब्ल्यू को डी से करोगे, तो आप डायरेक्टली कह सकते हो कि ये रिलेशन नहीं बन सकता, ठीक है। तो आप कह दोगे इनमें से कोई भी ट्रू नहीं है। चलिए ये देखते हैं, बी ग्रेटर देन ई, अच्छा अब यहाँ पे क्या है, बी का डी से रिलेशन है, B greater than equal to D है और डी इक्वल टू ई है, तो हमारा रिलेशन क्या बन के आएगा, B greater than equal to E, ठीक है। अब यहाँ पे हमें दो कंक्लूजन दिए, बी ग्रेटर देन ई, आप कहोगे बी ग्रेटर देन तो नहीं है, बी क्या है, ग्रेटर देन और इक्वल टू, या तो ये ग्रेटर होगा या इक्वल टू होगा। इसका मतलब होता है ग्रेटर देन और इक्वल टू, या तो बड़ा होगा या बराबर होगा। तो यहाँ पे क्या, एक में बड़ा दिया एक में बराबर दिया, तो ऐसे में इन दोनों में से एक ट्रू होगा, या तो ये ट्रू होगा या ये ट्रू होगा। अगर इक्वल होगा तो ये वाला ट्रू होगा, अगर ग्रेटर होगा तो ये वाला ट्रू होगा। तो इसका मतलब ही यही होता है कि इन दोनों में से एक ट्रू होगा, ठीक है। अब ये हमें करना है कि एक ऑपरेटर भरना है जिससे Q greater than equal to X और C greater than N true हो जाए, ठीक है। अब Q greater than equal to X भरना है, तो यहाँ पे Q है, ये X है। अब हम ये तो नहीं भर सकते, अगर हम ये भरेंगे तो ये ग्रेटर हो जाएगा, अगर हम ये भरेंगे या फिर अगर हम ये भरेंगे तो इन दोनों में ये सही होगा, ठीक है। तो या तो ये होगा या फिर ये होगा, ठीक है। अब दूसरा क्या करना है, C greater than N। C greater than N करने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें दिया है C greater than Q N। अब यहाँ पे हमारा ग्रेटर भी आ सकता है, ग्रेटर देन इक्वल टू भी आ सकता है, ये वाला भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, या फिर ये भी आ सकता है। तो मतलब तीनों पॉसिबल है। अगर कुछ भी हम लगाते हैं तो ये ट्रू हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं कॉमन क्या चीज आ रही है, ये दोनों कॉमन आ रहे हैं, तो मतलब इन दोनों में से कुछ भी पुट कर सकते हैं। अगर आप ये पुट करोगे, अगर आप ऑप्शन बाय ऑप्शन देखना चाहो तो भी आप देख सकते हो। अगर आप ये पुट करोगे तो उल्टा रिलेशन बन जाएगा, सी और एन के बीच में रिलेशन नहीं बनेगा, ठीक है। इससे आंसर आ रहा है और इससे भी आंसर आ रहा है, इसका मतलब इन दोनों में से कुछ भी आप रख सकते हो। ये थे लॉजिकल ऑपरेटर। फिर आते हैं Mathematical Operator. Mathematical Operator में क्या होता है, प्लस माइनस ये सब चीजें करनी होती हैं। तो इसमें हमें बॉडमास रूल पता होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, फिर ऑफ, फिर डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन। अब इसमें क्या दिया है, सबके आपको मीनिंग बदल दिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्लैश है, डिवीजन का मतलब है माइनस, तो ये हो जाएगा 76 माइनस फाइव, और माइनस का मतलब है, माइनस का मतलब है मल्टीप्लिकेशन, सो फाइव इंटू सिक्स हो जाएगा, ठीक है। और प्लस की जगह है डिवीजन, डिवाइडेड बाई थ्री, और स्टार की जगह मल्टीप्लाई की जगह है प्लस, प्लस फोर, ये हमारा आंसर होना चाहिए। तो पहले हम डिवाइड करते हैं, सिक्स डिवाइडेड बाई थ्री कितना हो गया, two, seventy six minus five into two plus four. फिर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो दस आ जाएगा, सेवेंटी सिक्स माइनस टेन और फिर प्लस फोर, ठीक है। तो इसे जोड़ देंगे, seventy six plus four eighty, ठीक है, एट्टी माइनस टेन सेवेंटी, हमारा आंसर आ गया सेवेंटी। अब ये सवाल है जिसमें साइन एक्सचेंज पूछते हैं, ठीक है। इसमें पूछते हैं कि किन दो साइन को एक्सचेंज करेंगे कि आ, हमारा आंसर ये आ जाएगा, ठीक है। इसे करने का तरीका ये है कि इसमें सबसे सबसे सिंपल चीज़ आपको ये करनी है कि ऑप्शंस देख लेना, ठीक है, क्योंकि ऐसे आप साइन ढूंढते रह जाओगे किसको एक्सचेंज करेंगे इसको एक्सचेंज करेंगे, तो ऐसे नहीं होगा। सबसे पहले आप ऑप्शन देख लो, ठीक है। अगर डिवाइड और माइनस को सब चेंज कर देते हो, ठीक है, यहाँ पे अगर माइनस कर देते हो, यहाँ पे डिवाइड कर देते हो, तो कितना आंसर आएगा, देखो ये छः बन जाएगा, ठीक है। फिर ये आ जाएगा चौदह तीन बयालीस, ठीक है, बयालीस माइनस सत्ताईस प्लस छः, बयालीस माइनस ये आ जाएगा इक्कीस, तो ये आपका आंसर ऑप्शन ए में आ गया। तो किस्मत अच्छी थी कि ऑप्शन ए में आंसर निकल गया। कभी ऐसा हो सकता है आपको लंबा भी चेक करना पड़ सकता है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, आपको ऑप्शन रख के देखना है कि किससे सही बैठ रहा है कि नहीं। फॉर एग्जाम्पल देखते हैं ऑप्शन सी देख लेते हैं, ठीक है। डिवाइड और माइनस को ये चेंज कर देते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फोर्टीन डिवाइड बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, बाकी ऐसे ही रहेगा, ठीक है। तो अगर हम इसे डिवाइड करेंगे थ्री से तो आ, कितना हो जाएगा, फोर्टीन अपॉन थ्री, और मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेंटी सेवन से तो आ जाएगा one twenty six, one twenty six plus fifty four minus nine, तो इक्कीस तो नहीं आ रहा है, ठीक है, तो ये हमारा सही नहीं है। तो ऐसे ही अगर आप चेक करना चाहें तो चेक कर सकते हैं, पर आपका आंसर जिस ऑप्शन आ गया तो आगे चेक करने की जरूरत नहीं है। तो इन क्वेश्चंस को ऑप्शंस देख के ही चेक करना है। अब ये क्या है, एक तरह से कोडेड ऑपरेटर्स है, ठीक है, आपको कोडेड फॉर्म में दिए हैं। और यहाँ पे जैसे ए का मतलब सब्ट्रैक्शन है, तो यहाँ पे लग दो सत्ताईस माइनस आठ, बी का मतलब है मल्टीप्लिकेशन, ठीक है, पाँच, और सी का मतलब है एडिशन प्लस, यहाँ पे पाँच के बाद प्लस, और ग्यारह, ग्यारह प्लस तीन, बी का मतलब है मल्टीप्लिकेशन, फिर यहाँ पे प्लस छत्तीस, डी का मतलब है डिवीजन, ठीक है, और छः, ठीक है, तो छत्तीस डिवाइड बाय छः आ गया छः। सबसे पहले हम ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, ठीक है, सबसे पहले हम ब्रैकेट के अंदर का सॉल्व कर लेंगे, तो यहाँ पे चौदह आ जाएगा, तो ये बन जाएगा सत्ताईस माइनस आठ इंटू पाँच प्लस चौदह इंटू पाँच प्लस छत्तीस डिवाइड बाय छः, तो छत्तीस डिवाइड बाय छः छः आ जाएगा, और फिर ये आ जाएगा सत्ताईस माइनस चालीस प्लस सत्तर प्लस छः, ठीक है। तो अगर हम इसे ऐड कर देंगे तो आ जाएगा नाइन्टी सेवन, एक सौ तीन, एक सौ तीन माइनस चालीस, सिक्सटी थ्री हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा सिक्सटी थ्री, ठीक है। अब एक और टॉपिक होता है Word Formation, इससे भी कुछ कुछ कभी कभार सवाल आ जाते हैं। सिंपल सा टॉपिक है कि कुछ का दुक्का कभी सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। तो जैसे ये सवाल है, इसमें क्या दिया है कि आपको वो शब्द निकालना है जो इसके लेटर्स को यूज करके बनाया जा सकता है, ठीक है। तो इसमें क्या करना होता है, इसमें आपको रिपीट नहीं करना होता है। मतलब रिपीट का मतलब है कि जैसे दो एम है तो आप एम दो बार काउंट कर सकते हो, ठीक है। जैसे यहाँ पे आई दो बार है तो आई दो बार कर सकते हो, मतलब रिपीट की जगह मैं कहना चाहूंगा एक्स्ट्रा काउंट नहीं करना है, ठीक है, एक्स्ट्रा काउंट नहीं करना है। जैसे अब जैसे एग्जाम्पल में दिया है डायलेक्ट, ठीक है, पहला ऑप्शन है डायलेक्ट, और मैं बताना ये बन सकता है कि नहीं बन सकता है। देखो इस वर्ड में सी कहीं पे है ही नहीं, सी कहीं नहीं है, तो ये नहीं बन सकता। लिमिटेड, ठीक है, L I M I T E D, तो ये सही सही बन रहा है, सारी चीजें बन रही है, ठीक है। डायमीटर, इसमें आर है ही नहीं, ठीक है, तो डायमीटर भी नहीं बन सकता, डिक्टेट भी नहीं बन सकता क्योंकि टी नहीं है, तो लिमिटेड हमारा वर्ड हो जाएगा जो इससे बन सकता है। ठीक है, तो ऐसे आपको एक बड़ा सा वर्ड दिया होगा, उससे छोटे शब्द बन सकते हैं कि नहीं बन सकते ये बताना होता है। ठीक है, अब जैसे ये वाला है, इसमें पूछा है कि इनमें से कौन सा शब्द नहीं बन सकता है। <clears throat> ठीक है, कैन नॉट बी फॉर्म लिखा है, तो ये ध्यान देना पड़ता है। कई बार क्या होता है, हम देख लेते हैं क्या बन सकता है, हम पहला ऑप्शन मार्क कर देते हैं। प्रिजन, प्रिजन तो सीधे सीधे दिख रहा है, तो ये तो बन सकता है, ठीक है, ये आंसर नहीं होगा। Sonnet S O N N E T, ये भी बन सकता है। Impression I M P R E double S, यहाँ पे डबल एस है, ठीक है, पर क्वेश्चन में सिर्फ एक एस है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ये नहीं बन सकता। मोमेंट बन सकता है, देखिए एम ई एन टी और एम और ओ, तो मोमेंट बन सकता है। तो एक्स्ट्रा काउंट नहीं करना होता, जितनी बार लेटर दिया है उतनी बार काउंट करना होता है, तो इंप्रेशन इससे नहीं बन सकता है। तो सवाल इसी तरह से होंगे, इनमें से कौन सा शब्द बन सकता है या इनमें से कौन सा शब्द नहीं बन सकता है। How many pairs of letters are there in the word objects which have as many letters between them in the word both forward and backward directions as they have between them in the English alphabetical series? तो इसमें हमें ऑब्जेक्ट्स वर्ड में लेटर्स के उन पेयर्स को निकालना है जिनके बीच में उतने ही अक्षर हैं, एक्चुअल में वर्ड में उतने ही अक्षर हैं जितने अंग्रेजी वर्णमाला में होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, जैसे O B J E C T S, ठीक है, अब देखो O P Q R S T, ठीक है, ओ और टी के बीच में कितने लेटर हैं यहाँ पे, एक दो तीन चार, ठीक है। अगर इंग्लिश अल्फाबेट लिखते हो क्या होता है, O P Q R S T, तो यहाँ पे भी चार लेटर्स आते हैं, यहाँ पे भी चार लेटर आ रहे हैं, तो ओ और टी एक ऐसा पेयर हो जाएगा, ठीक है। फिर टी यू, तो ये नहीं बन रहा है, B C D E F G, तो यहाँ से कुछ नहीं बन रहा है, जे के एल एम एन नहीं बन रहा है, E F G H C D E, ठीक है। फॉरवर्ड से हमने देख लिया ओ टी, बैकवर्ड देखेंगे एस टी, एस और टी के बीच में अगर हम ऐसे देख रहे हैं, ए बी सी डी ऐसे लिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे लिखा है forward and backward, A B C D ऐसे लिख रहे हैं, तो एस के बाद टी आएगा, आएगा कि नहीं? इनके बीच में कोई लेटर है? नहीं है। <clears throat> यहाँ पे भी इनके बीच में कोई नहीं है, ठीक है। S T U V W X Y, T U V W X Y, C D E F G, E F G H, J K L, आगे कोई हमारे पास कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है। तो हमारे पास दो केस हैं जिनमें उनके बीच में सेम लेटर्स हैं। जैसे ओ और टी में चार लेटर्स आते हैं इंग्लिश अल्फाबेट में, तो इसमें भी चार लेटर्स हैं। एस और टी के बीच में कोई लेटर नहीं है, तो इंग्लिश अल्फाबेट में भी कोई लेटर नहीं होता। तो फॉरवर्ड से हमने देखा तो एक आया और ये बैकवर्ड देखा तो एक और केस आया, तो दो केस हमारे हो जाएंगे।
Each consonant in the word temporal is changed to the previous letter in the English alphabet and each vowel is changed to the next letter. And then the letters are arranged in alphabetical order. अब ये क्या होता है, वर्ड से रिलेटेड कुछ ऐसे ही देते हैं पजल टाइप के। अब क्या है, आपको पता होना चाहिए वॉवल्स क्या होते हैं। वॉवल्स होते हैं ए ई आई ओ यू और बाकी हमारे हो जाते हैं कॉन्सोनेंट्स। ये बाकी कॉन्सोनेंट हो गए। अब ये कह रहा है कि जितने भी कॉन्सोनेंट हैं, तो पहले हम क्या करते हैं, पहले इस वर्ड को लिख लेते हैं। टेम्पोरल हमारा वर्ड है, तो ये कह रहा है जितने कॉन्सोनेंट हैं वो पिछले लेटर से हो जा रहे हैं। तो टी कॉन्सोनेंट है, टी से पहले क्या आता है, एस आता है। ये कॉन्सोनेंट है नहीं है, ये एल हो जाएगा, ठीक है। ओ पी, आर से पहले क्या आता है, क्यू, एल से पहले आता है के, ठीक है। और जो वॉवल है वो नेक्स्ट लेटर से हो जा रहे हैं, जैसे ई है, ई की जगह एफ हो जाएगा, ओ की जगह पी हो जाएगा, ठीक है, फिर ए की जगह बी हो जाएगा। तो ये आ गए। अब ये कह रहा है कि the letters so arrived are arranged in alphabetical order. अब हमें ना इन्हें अल्फाबेटिकल Order में लगाना है, ठीक है। तो सबसे पहले आ जाएगा बी, फिर बी के बाद आ जाएगा एफ, फिर आ जाएगा के, फिर आ जाएगा एल, ठीक है, B F K L O P Q, और फिर लास्ट में एस आ जाएगा। आठ लेटर्स का, आठ लेटर्स हो गए। ये हमने कर दिया। पहले हमने क्या किया कि जो कॉन्सोनेंट है उसे उससे पिछला लेटर ले लिया और वॉवल्स में एक लेटर बढ़ा दिया, ठीक है। फिर उन्हें अल्फाबेटिकली अरेंज कर दिया। ये हमारे पास आ गया Order. फिर इसमें पूछा है कि fourth from the right end, right end से चौथा कौन सा है, तो ये राइट एंड ये फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, तो हमारा आंसर हो जाएगा नन ऑफ दी, ठीक है। हमारा आंसर है इसमें ओ, ओ चौथे स्थान पे राइट एंड से। तो इस वीडियो में हमने कुछ topics देखे, मिसलेनियस टॉपिक, जो अलग-अलग तरह के topics होते हैं जिनसे सवाल पूछे जाते हैं छोटे-छोटे, और इक्के दुक्के सवाल आप इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हो एग्जाम में, और देखा कि इन्हें किस तरह से सॉल्व किया जाता है।